वलिका के मामा तिरु अनन्द पुरम में रहते हैं वलिका के मामा कहा रहते हैं तिरु अनन्द पुरम में तिरु अनन्द पुरम केरल की राजधानी है वलिका एक बार अपने मामा जी के साथ त्रिचूर पुरब पुरसब देखने गई थी बच्चों वल्लिका कहा गई थी तिरुवनंद पुरम में वहां कौन रहता है उसके मामा जी रहते हैं और तिरुवनंद पुरम केरल की राजधानी है वल्लिका एक बार मामा जी के साथ तिरुवनंद पुरम में त्रिचूर पुरम उत्सब देखने गई थी वहाँ पर एक बहुत बड़ा उत्सव होता है जो हार होता है जिसका नाम है त्रिचूर पुरम उत्सव वो उसे देखने के लिए गई थी केरल में हाथी बहुत पाए जाते हैं और इस उत्सव का मुख्य अकर्षन भी सजेवे हाथी होती है हा अकर्षन का अर्थ है जो, खिजाव, अड्ड्रेक्शन हाथी इतने सुंदर लगते हैं वो पूरे के पूरे हाथी जब निकलते हैं तो फिर सब लोग उने देखने के लिए आते हैं उस उत्सव में और वो हाथी बहुत सुन्दर लग रहे होते हैं तब इसलिए यह है उस उत्सव का मुख्य आकर्शन होते हैं इसके अलावा छाता प्रतियोगिता और शांदार आतिश बाजी भी आयोजित होती है बच्चों प्रतियोगिता का अर्थ है मुकाबला वहां पर एक छाता प्रतियोगिता का मुकाबला भी होता है और सब लोग उसे देखते हैं और आनंदित होते हैं और शांदार आतिश बाजी भी आयोजित होती है आतिश बाजी का भी आयोजन किया जाता है वहाँ उसकी तयारी की जाती है और सब लोग उसका आनंद लेती है